देखिए एक इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन पे बेस्ड क्वेश्चन आया। क्या क्वेश्चन है? The value of sine inverse one by root two plus sine inverse root two minus root one upon root six plus sine inverse root three minus root two upon root twelve up to infinite equal to. अब समझिए कि अगर मैं sine inverse x plus y के फॉर्मूले लगाता चलूं तो एट लास्ट करते करते ये साइन इनवर्स एक्स लास्ट में फाइनली एक ही कोई फंक्शन बचेगा। अच्छा, sine inverse one by root two की वैल्यू केवल पाई बाई फोर है और उसमें इनफाइनाइट टर्म ऐड हो रहे हैं, तो इसका मतलब पाई बाई फोर से बड़ा आंसर होगा। पाई बाई पाई हो ही नहीं सकता, पाई बाई टू को क्रॉस नहीं कर सकता, और बार बार इनफाइनाइट टर्म ऐड हो रहे हैं, पर ऐड होते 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 भी सारी चीजें ऐड हो जाएं तो भी पाई बाई टू से बड़ा नहीं हो सकता, ये तो बहुत कम है। तो करेक्ट आंसर होना चाहिए पाई बाई टू। ये तो आपने एक लॉजिक अप्रोच से बताया। अब अगर इसको मेथड से करना है तो कैसे करेंगे वो भी सीख लीजिए। सबसे पहले ध्यान रखिए, आपको दिया है sine inverse one by root two, फिर आगे जाके बढ़ती गई वैल्यू, यानी हम ऐसा बोल सकते हैं root one minus root zero upon root one into two plus देखिए क्या दिया है sine inverse root two minus root one upon जो भी ये नंबर है टू इंटू थ्री, ऐसे ही बढ़ रहा है। फिर देखिए आगे क्या दिया है sine inverse root three minus root two, नीचे आप देख के बताइए क्या आएगा थ्री इंटू फोर, ये बढ़ता जा रहा है। अब साइन के टर्म में आपके पास फॉर्मूला नहीं है, पर आपको ये पता है कि अब इसको जनरलाइज करूं मैं तो ऐसा लिख सकता हूं summation of r equal to one to infinite sine inverse, ऐसा भी लिख सकता हूं root n minus root n minus zero upon root n into n plus one. Verify करिए, एन लिखा तो एन लिख दीजिएगा यहाँ, वेरीफाई करिए। जब एन की वैल्यू वन डाली ठीक है, टू डाली बिल्कुल ठीक है, थ्री डाली, यहाँ पे माइनस वन है बेटा ये है ना, थ्री डाली लाइक दिस। अब ये बन गया साइन के टर्म में। अब आपके पास साइन के टर्म के लिए फॉर्मूला नहीं है, पर आपको ये पता है कि tan inverse x minus tan inverse y equal to tan inverse x minus y upon one plus x y होता है। देख के समझ में आ रहा है कि इनफाइनाइट टर्म में कैंसिल होंगे, तो अगर मैं इसको टेन के टर्म में कन्वर्ट करूं तो n equal to one to infinity tan inverse, देखो ये परपेंडिकुलर है, ये हाइपोटेन्यूज है, तो परपेंडिकुलर तो यही रहेगा, हाइपोटेन्यूज क्या आएगा वो हम अभी सोचते हैं, या तो हम पूरे मेथड से करें। पर क्या होता है जब कोई कॉम्पिटिटिव क्वेश्चन की बात की जाती है तो उसमें बहुत सारे कंसेप्ट लॉजिक लगते ही इनफाइनाइट तक जा रहा है, तो मतलब ये पक्का है कि ये इसी ढंग से कुछ आने वाला होगा, मतलब ना भी लिखो तो चलेगा, पर आप करके देखिएगा, मैं श्योर हूं कि जब आप सॉल्व करके देखेंगे तो हाइपोटेन्यूज आपको ऐसा मिलेगा one plus root n into root n minus one, sorry base, base आपको ये मिलेगा। तो अगर मैं इसको ऐसा लिख दूं तो आगे जाके ये भी लिख सकता हूं, लिमिट ना लिखूं तो कंफ्यूज मत होना, टेन इनवर्स रूट एन और ये टेन इनवर्स कितना हो गया बेटा root n minus one. अब क्या करोगे आप, वन, ये समेशन नोटेशन के साथ है, ये समेशन नोटेशन के साथ है, n equal to one to infinite. And now start, आप वन बाय वन वैल्यू रखोगे। जब आप वन बाय वन वैल्यू रखोगे बेटा तो क्या होगा, जैसे ही आपने वन रखा तो आपको मिलेगा tan inverse one root one minus tan inverse zero. फिर लिखोगे तो मिलेगा tan inverse root two minus tan inverse root one, है ना, ऐसे रखते जाओगे आप। फिर मिलेगा tan inverse root three minus tan inverse root two. करते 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 लास्ट में मिलेगा tan inverse root n minus tan inverse root n minus one. अब समझना कि ये जैसे टर्म है ये इससे कैंसिल हो रहा है, है ना, टेन इनवर्स जीरो तो जीरो होता है, ये इससे कैंसिल हो रहा है, सब कैंसिल हो जाएंगे, ये एक कैंसिल नहीं होगा। यानी आपके पास एक तरह से बचेगा टेन इनवर्स रूट एन, और एन टेंस टू क्या infinity, और टेन इनवर्स infinity क्या होता है पाई बाई टू, तो answer is pi by two. ये मेथड हुआ। अब इसमें दो तीन चीजें आपको बतानी थी। पहला, आपने लॉजिकल अप्रोच से समझ लिया था पाई बाई फोर से बड़ा होगा, और इनफाइनाइट टर्म जा रहे हैं, बढ़ते बढ़ते भी पाई बाई टू से बड़ा नहीं हो सकता, और पाई बाई टू एक ही ऑप्शन है। तो इसका मतलब आपने पहले लॉजिक से बताया। दूसरा, इसको समेशन सीरीज बना के जनरल टर्म बना के करा। अब आपने यहाँ पे बेस निकालने का टाइम वेस्ट नहीं किया, नहीं तो वो भी एक काम होता, क्योंकि कुछ जगहों पे लॉजिकल तरीके से आप अप्रोच रखोगे तो अच्छा। बाकी अगर आप करना चाहो तो पाइथागोरस थ्योरम निकाल के आप इसे एक्स मान लीजिए और करके देखिए, अभी आपको रिजल्ट मिल जाएगा।